अवयव को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। अवयव को इंग्लिश में आप Component या ingredient कह सकते हैं। C O M P O N E N T component या I N G R E D I E N T ingredient. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि पानी स्वस्थ आहार का एक प्रमुख अवयव है, तो आप कह सकते हैं Water is a key component of a healthy diet. Water is a key component of a healthy diet. या अगर आप ये कहना चाहें कि रोटी पकाने में आटा एक मूल अवयव है, तो आप कह सकते हैं Flour is a basic ingredient in baking bread. Flour is a basic ingredient in baking bread.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।